हेलो फ्रेंज, नवजाश शिशू के लिए उसकी मा का दूद किसी वर्दान से कम नहीं होता है ये बात तो आपने हमेशा सुनी होगी और हमेशा ये भी कहा जाता है कि किसी ओलत की डिलिवरी के बाद उसे सबसे पहले अपने मा का ही पीला घारा दूद पीना चाही ऐसा करने से उसे पूरी जिंदिगी के लिए अपनी बॉडी से रोगों को मुक्त करने की शक्ती मिल जाती है अकसर आपने ये भी सुना होगा कि सारे डॉप्टर हमेशा नई मा को यही हिदायत देते हैं कि वो पहले छे महीने तक बच्चे को केवल अपना दूद ही पिलाएं और इसके अतेलिक तो और कुछ भी ना पिलाएं फिर चाहे वो पानी ही क्यों ना हो क्योंकि नजाश शिशु के लिए उसकी मा का दूद ही पानी होता है उसकी मा का दूद ही खाना होता है और सब कुछ वही होता है मा की दूद के अंदर बच्चे को काफी ज्यादा प्रोटीन मिल और काफी ज्यादा शक्ती भी मिलती है जिसकी वज़े से बच्चा लंबे समय तक अपनी बॉडी को रोगों से बचा पाता है मा की दूद के अंदर कई ऐसी चीजे भी होती हैं जो बच्चे के शरीर को रोगों से मुक्त करने के लिए और रोगों से लड़ने की शंता देते हैं ऐसा करने से बच्चे का इम्म्यून्टी सिस्टम भी काफी हद तक मजबूत बन जाता है और बच्चे की मासपेशों को मजबूत करने के लिए भी ये काफी अच्छा आप्शन रहता है मेरी ब्यूटी और हेल्ट से डिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए